नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई है कि सैलरी बढ़ोतरी का इंतजार कर रहे केंद्रीय कर्मचारियों का इंतजार होने वाला है पूरा। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए आ गई है बड़ी खुशखबरी, सैलरी में होने जा रही है जबरदस्त बढ़ोतरी। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे कि केंद्र सरकार की तरफ से केंद्रीय कर्मचारियों को कौन सा बड़ा तोहफा मिलने जा रहा है। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच के। तो करते वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, देश में बढ़ती महंगाई की दरों के चलते केंद्रीय सरकार द्वारा समय समय पर वेतन आयोग के अंतर्गत केंद्रीय कर्मचारी के वेतन में इजाफा किया जाता है। वर्तमान समय में सरकारी कर्मचारियों के लिए सातवें वेतन आयोग के अनुसार वेतन उपलब्ध करवाया जा रहा है, परंतु देश के सरकारी कर्मचारी सातवें वेतन आयोग के अनुसार उपलब्ध कराई गई सैलरी से संतुष्ट नहीं है। वे बढ़ती महंगाई से प्रभावित होकर केंद्रीय सरकार द्वारा पे कमीशन बढ़ाने की अपील कर रहे हैं। केंद्रीय सरकार कर्मचारी अपनी सैलरी में बढ़ोतरी का इंतजार कर रहे हैं। वे चाहते हैं कि केंद्र सरकार द्वारा जल्द ही आठवां वेतन आयोग लागू किया जाए। आठवां वेतन आयोग के लिए देश में कर्मचारियों के द्वारा आंदोलन भी शुरू कर दिए गए हैं। देश में हैदराबाद, तेलंगाना जैसे विभिन्न प्रदेशों के कर्मचारियों की मांग है कि जल्द ही आठवां वेतन आयोग लागू किया जाए। दोस्तों, केंद्र सरकार के द्वारा आठवां वेतन आयोग को लागू करने के लिए कोई भी चर्चा जारी नहीं की गई और न ही आठवां वेतन आयोग जारी करवाए जाने की संभावना दिखाई दे रही है। हालांकि आठवें वेतन आयोग जारी किए जाने के लिए सरकारी कर्मचारियों के द्वारा दिन प्रतिदिन अपील बढ़ती जा रही है। कर्मचारी चाहते हैं कि उनके लिए मिलने वाले वेतन में कुछ इजाफा किया जाए। कर्मचारियों के आंदोलन को देखते हुए और उनकी समस्याओं को समझते हुए केंद्र सरकार द्वारा आठवें वेतन आयोग लागू किए जाने पर 2024 के अंत में चर्चा की संभावना जताई जा रही है। साल 2024 में आम चुनाव के बाद जब नई सरकार का गठन होगा तो इस पर फैसला लिया जा सकता है। अगर 2024 में आठवां वेतन आयोग जारी किया जाने के लिए गठन किया जाता है तो 2026 तक आठवां वेतन आयोग लागू किया जाएगा। पिछले वर्ष मार्च 2022 में केंद्र सरकार द्वारा सातवें वेतन आयोग देश में स्थापित कराया गया था, जिसके अंतर्गत सभी सरकारी कर्मचारियों के लिए सातवें वेतन आयोग के तहत सैलरी उपलब्ध कराई गई। केंद्र सरकार द्वारा कम से कम 10 वर्षों के दायरे में एक बार वेतन आयोग का निर्धारण कराया गया, जिसके अंतर्गत पिछले साल ही नया वेतन आयोग जारी किया गया। परंतु 2022 के वेतन आयोग के मुताबिक कर्मचारियों की सैलरी में कुछ खास इजाफा दिखाई नहीं दिया, जिसके चलते केंद्र सरकार के कर्मचारियों के द्वारा आठवां वेतन आयोग की मांग की जा रही है। दोस्तों, अगर आठवां वेतन आयोग का गठन के बाद सरकार पुराने पैमाने पर ही सैलरी रिवीजन रखती है तो इसमें भी फिटमेंट फैक्टर को भी आधार माना जाएगा। इस आधार पर कर्मचारी का फिटमेंट फैक्टर तीन दशमलव छः आठ गुना कर दिया जाएगा और आठवें वेतन आयोग के आधार पर कर्मचारी के न्यूनतम वेतन में चौवालीस दशमलव चार चार प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की जाएगी, जिससे कर्मचारी का न्यूनतम वेतन छब्बीस हजार रुपये हो जाएगा। केंद्र सरकार द्वारा अगर इसी फॉर्मूले को आधार माना जाता है तो आठवें वेतन आयोग में फिटमेंट फैक्टर की अधिकतम रेंज के तहत न्यूनतम सैलरी छब्बीस हजार रुपये हो जाएगी, जिसके बाद निचले स्तर के कर्मचारी की सैलरी रिवीजन हर साल परफॉर्मेंस के आधार पर की जाएगी। दोस्तों, जनवरी 2024 के मध्य केंद्रीय सरकार द्वारा आठवें वेतन आयोग की प्रस्ताव जारी करने के कुछ विचार विमर्श किए जा सकते हैं। आठवें वेतन आयोग के तहत कर्मचारियों की सैलरी अधिकतम छब्बीस हजार रुपये हो जाएगी, परंतु सभी कर्मचारियों के लिए आठवां वेतन आयोग का प्रस्ताव जारी हो जाने के पश्चात ही निर्धारित वेतन आयोग कराए जाने से संबंधित जानकारी उपलब्ध हो पाएगी तथा इसके लिए यह भी पता चल सकेगा कि आठवां आयोग, आठवां वेतन आयोग के तहत उनके लिए वेतनमान में कितनी सैलरी की बढ़ोतरी होगी। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।